Mumbai से 11 सितंबर को Kidnap हुई एक साल की बच्ची को Mumbai crime branch unit एक ने जयपुर से ढूंढ निकाला है। पुलिस ने इस मामले में आरोपी महिला पायल लक्ष्मण सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। बच्ची का Kidnap चर्चगेट के इरोम थिएटर के बाहर फुटपाथ से उस समय हुआ जब वो अपने माता पिता के साथ सो रही थी। इस घटना को लेकर मरीन ड्राइव पुलिस स्टेशन में 11 सितंबर को मामला दर्ज किया गया था। शिकायत के बाद टीम ने मामले की जांच शुरू की, जिसके बाद सीसीटीवी फुटेज में एक महिला बच्चे को सोते समय ले जाती हुई दिखाई दी। महिला को सीएसटी स्टेशन के फुटेज में भी देखा गया और बाद में वह बांद्रा टर्मिनस जाने वाली ट्रेन में चढ़ गई। वहीं एक अन्य फुटेज में पता चला कि वह ट्रेन से जयपुर गई थी। इसके बाद क्राइम ब्रांच यूनिट एक की एक टीम ने महिला को पकड़ने के लिए जयपुर गई। पुलिस टीम वहां 15 दिन तक महिला की खोजबीन करती रही, लेकिन महिला लगातार अपना ठिकाना बदलती रही। तब क्राइम ब्रांच ने जयपुर में अपने मुखबिर लगाए। वहीं टीम के Mumbai लौटने के बाद एक मुखबिर ने उन्हें बताया कि महिला और बच्चा जयपुर में एक एटीएम के अंदर सो रहे थे। इसके बाद Mumbai crime ब्रांच ने जयपुर पुलिस से संपर्क किया और महिला और बच्चे की तस्वीरें भेजी, जिसके बाद महिला को गिरफ्तार किया गया। महिला की पहचान 23 वर्षीय पायल लक्ष्मण सिंह के रूप में हुई है। फिलहाल अभी किडनैपिंग के कारणों का पता नहीं चल सका है।